हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू सिक्स फ्लेवर्स किचन आज हम बनाएंगे मतन कोर्मा प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन बटन भी दबा दीजिए तांके हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए उसके लिए मैंने लिया है किलो म मॉटन उसमें मैं डाल दूंगे कप दहीं पहले हम मतन को मैडिनेट करके रख चुंगे इसमें हम डाल देंगे लमक हल्दी अधर मसाला लाल मिर्च तिखे वाली एक एक चम्मा जीरा पाउडर थोड़ी से हम इसमें डालेंगे फ्राइड आनियां दो फ्राइड आनियां कि एक लती zaj हैं आ थNews पहले हम डाल देंगे ति दिस में डालेंगे जिंजर कलीपी स्ट और अपने व मतन को मैरिनेट करके हम आथेगंते के लिए छोड़़ देंगे हमें मटन को मेरिनीट की हुए आधा गंटा होगे है अब हमने एक कड़ा ही ले लिये ग्यास वान कर लिया है हम अपने मटन को इसमें डाल देंगे और इसे हम मेडियम ग्यास पर दस से बंद्रा मिनट के लिए भूनेंगे यह बिल्कुल द्राइई हो जाएगा इसमें मैं डाल देती हुए एक टेबल स्पून धनिय की डंडियां कती हुई और इसे हम भूने देखते हैं दस से बंद्रा मिनट के लिए हैं चार फ्राइई डनियां इसे हम थोड़े से एक वन फोट कप कड़ू डाल कर इसका एक पेस्ट बना लेंगे इसमें कादू टुकरा इसका हम पेस्ट बना लेंगे हमें मतन को भूनते हुए यह 10-12 मिनट हो गए हैं अब हम अपने फ्राइड डनियां कादू जिसका हमने पेस्ट बनाए है यह इसमें डाल देंगे अब हम इसे कुकर में शिफ्ट कर लेंगे गिए डोपक पानी इसमें डाल देते हुए और बाकी का पानी इसमें हम डाल लेते हैं हमें गरम पानी ही डालना है इसमें अब हम अपना कुकर बंग रहते इस एक विसल आने देंगे 1 शबival कंधा करें पर 15 क्यार नैंट पेंगे हुआ दो 3 इसे डिफल के बाद 15-20 मिनट नी बेसी नियुकर लावा है अब हम प्रमा बन कhrd संनुह करें और 20 ज़ीथ इसमें हम दाल देंगे चमच गरम मसाला और इसे मिक्स करतेंगे हमारा मेकनी कुम पामन के तियार है आप भी से ट्राइब कीजिए और अपने एक्स पिरेंस हमारे साशेर करतेंगे करतेंगे लिजये थिलusta फिरेंसे फिरेंसे बता है तो हमारे करतेंगे जलमाएंगे एक दुझतेंगे प्राइब के प्रिए हमारे ृत्थ बारे कि भाल दूछला दुर से शएखिता देंगे ।